हेलो गाइस, करंट अफेर्स फंडा में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ भी शेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम जून और जुलाई दोनों महीने के बैंकिंग और फाइनेंशल अवेर्नेस रिलेटेड एम से क्यूस कवर करने वाले हैं, हमेसा के आप इस वीडियो को अंतर तक चरूर दिखेगा, आज भी आपको काफी कुछ जानने के लिए मिलेगा, साथ ही गाइस इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूंगा, इदिया हमारे डेली करंट अफेर्स पीडियेफ वीकली पीडियेफ और मतली पीडि जी के भी प्रोवाइड कराते हैं, यह सबी मैटेल आपको हमारी करेंट अफेर्स पंडा एप पर उपलब्द हो पाएगा, कोई भी अगर आपका डाउट है मारे पीडियेफ को सम्बंदित, तो आप कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा, तो चले फिर करते हैं शुरू जुनियादी धाचे के आधनी करन के लिए 245 मिलियन यूएस टोलर के रिट वो मंजूरी दी है, विच स्मॉल फाइनस बैंक हैस लूंच्ट कॉस्टमाइज़ेबर क्रेट कार्ड लिविट टूडे, सही आंसर उप्शन यह है, एई यू स्मॉल फाइनस बैंक ने अनुकू स्मॉल फाइनस बैंक, बैंगलोरू इस्तित फिंटेक स्टार्टप फ्रियो ने एक्विटास स्मॉल फाइनस बैंक के साथ सायधारी में फ्रियो सेव की पेशकर्श करते हुए एक डिजिटल बचत खाता लांच किया, दे सेंटर्स दिपार्टमेंट औफ पेंशन और पें पेंशन फोर्टल बनाने के लिए स्टेट बैंक ओफ इंड़ा के साथ सहयोग करेगा, विच बैंक है साइनन एगरिमेंट विद केरला स्फोरेस्ट और वाइल लाइफ दिपार्टमेंट फोर डिजिटल पेंट कलेक्शन डिजिटल भुकतान संग्रह के लिए साउथ इंड बैंक ने केरल के वन और वन ने जीविभा के साथ एक समझोते पर हस्ताक्षर किये हैं, एडिटल पेमेंट्स बैंक हैस पार्टनर विद विच बैंक तो डिजिटाइज दे कैश कालेक्शन सिस्टम इन टियर 3 सिटीज और सेभी अर्बन रिजंस, एडिटल पेमेंट्स बै पेनल्टी ओफ रुपीज 1 करोड ओन इंडसिंट बैंक और रुपीज 1.05 करोड ओन कोटक महिंदरा बैंक रस्पेक्टिविली, विच बैंक हैस लॉंच्ट अ क्रेडित लाइन सर्विस उसिं इस AI पार्ड चैट कैपाबिलिटी ओन वटसेप, सो कैश कंपनी ने वटसेप पर अपनी AI पार्ड चेट चमता का उपयोग करके, क्रेडिट लाइन सेवास रुकी है, तो सरकार ने को संसोधन करके, बैंक पॉर्ड बीरो को वित्य सेवास नस्थान बीरो में बदल दिया है, बैंक बॉर्ड ऑफ बीरो के वरतमान अध्याक्षबान प्रताप शर्मा है, What are the limits on Individual Housing Loans for Tier 1, Tier 2 Urban Cooperative Banks? Tier 1, Tier 2 शहकारी बैंकों के लिए व्यक्तिकत आवास रेडिकी सीमा साट लाग और एक्सोचालिस लाग रुपए है, तो Tier 1 के लिए साट लाग है, Tier 2 के लिए एक्सोचालिस लाग है, Star Health and Allied Insurance has signed a Corporate Agency Agreement with VG Bank for Distribution of Health Insurance Solutions, Star Health and Allied Insurance ने स्वास्थ बीमा समाधान के वितरण के लिए, IDFC First Bank के साथ Corporate Agency Agreement पर हस्ताक्षर किये है, The Department of Financial Services of the Ministry of Defense has assigned three private sector banks, namely SDFC Bank Limited, ICICI Bank and Axis Bank to provide the Letter of Credit and Direct Bank Transfer Business for Overseas Procurement by the Defense Ministry. रक्षा मंत्राले के वित्यवी भाग, वित्यस सेवाई भाग ने तीन नीजी छेत्रों के बैंक, SDFC Bank Limited, ICICI Bank को, रक्षा मंत्राले द्वारा विदेशी खरीद के लिए Letter of Credit और Direct Bank Transfer वियवसाय प्रोदार करने के लिए चुना है, विच फाइनेशल इंसिटूशन है एप्रोवड टू कॉम्वेंटरी लॉन्स और 500 मिलियन यूइस टोलर इच तूपोर्ट और इनहांस इंडिया सेक्टर, so world bank ने भारत की स्वास्ते छेतर को समर्थन देने और बढ़ाने के लिए 500 million US store के मतलब प्रती एक 500 million US store के दो पूरक हरीडों को मंजूरी दी है या आप इसको इस तरह से बोल सकते हैं 1 billion US store के SBI card has partnered with Aditya Birla Finance to launch Aditya Birla SBI card who is the manager, director and CEO of SBI card SBI card ने अदिते Birla SBI card launch करने के लिए Aditya Birla Finance के साथ साहतारी की है SBI card के परबंद देशक और CEO रामा मोहन राव अमारा है The Karnataka Digital Economy Mission has partnered with Rich Bank to support the startup ecosystem of Karnataka Karnataka Digital Economy Mission ने Karnataka startup ecosystem का समर्थन करने के लिए State Bank of India के साथ भागदारी की है Shri Ram General Insurance signed a corporate agency agreement with which Bank Shri Ram General Insurance ने City Union Bank के साथ corporate agency सम्झोते पर हस्ताक्षर किये है Which Bank has acquired the Agree and Healthcare Equipment Financing Portfolio of Dele's Land in Financial Services India So Kotech Mahindra Bank ने Dealers Land in Financial Services India के क्रिशी और Healthcare उपकरण विथ पोशन पर्टफोलियो का अधिगरण किया है Union Bank of India has launched a Metaverse virtual launch and open banking sandbox environment in partnership with which of the following Union Bank of India ने Tech Mahindra के साथ साथ सायदारी में Metaverse virtual launch और open banking sandbox environment launch किया है Which company including ReservPay received in principle approval from RBI for payment aggregator license ReservPay Sahit, OnePay, Stripe, Pine Labs इन सभी को भुकतान aggregator license के लिए RBI से सधान्तिक मंजूरी मिली है So यह answer option D है all of the above The RBI in July 2022 imposed a penalty of what amount on federal bank RBI ने July 2022 में federal bank पर 5.72 करों रूपे का जुर्माना लगाया है Gita Gopinath has become the first woman and second Indian to feature on the wall of former chief economist of the International Monetary Fund Who was the first Indian to receive this honor Gita Gopinath अंतरास्टे मुद्राकोस की पूर्व मुख्य अर्थसास्त्यों की दिवार पर प्रदर्शित होने वाली पहली मैला और दूसरी भारतिये बनी है The Indian Air Force for Rakshak Plus Scheme So Punjab National Bank ने Rakshak Plus यूजना के लिए भारती वायूसेना के साथ समझोधा गावर पर सक्षर किये है Which NBFC has received an approval from the RBI to open 150 new branches across the nation So Muthut Finance को देश पर में 150 नई साकाइं कोनने के लिए RBI से मंचुरी मिली है The Asian Infrastructure Investment Bank has approved the establishment of an interim operational hub in West City Asian Infrastructure Investment Bank ने आबुधाभी सहर में एक अंत्रिम परिचालन किंद्र की स्थापना को मंचुरी दी है Bank of Badoza has partnered with Women's World Banking To roll out the third and broader phase of Badoza Jan Dhan Plus program in which it states Bank of Badoza ने उत्तरप्रदेश और उत्राखन राज्य में Badoza Jan Dhan Plus कार्योगरम के तीसरे और व्यापक चरण को सुरू करने के लिए महिला विस्यों बैंकिंग के साथ भागेदारी की है RBI imposed restrictions on the city-based Ramgadiya Cooperative Bank RBI ने New Delhi State Ramgadiya Sahagari Bank पर प्रतिबंद लगाया है The Reserve Bank of India has imposed a fine of Rs. 1.67 crore on OLA Financial Services Private Limited for non-compliance with Know Your Customer Guidelines Bharathya Reserve Bank ने ग्राख को जानिए दिसा निर्देशों का पालन न करने के लिए OLA Financial Services Private Limited पर 1.67 crore का जुरुआना लगाया है Tata AIA Life Insurance announced a strategic alliance with which bank to offer life and health insurance solutions to the bank's consumers Tata AIA Life Insurance ने bank के उभखताओं को जीवन और स्वास्त भीमा समाधान परदान करने के लिए City Union Bank के साथ रणिती कड़ बंदल की खुशना की है The number of fraud cases in private as well as public sector banks dropped to 118 in Fiscal Year 22 from 265 in 2020-21 Niji के साथ साथ सारवजनिक छेतर के bankों में धोकादरी के मामलों की संख्या वित्वर्स 22 में घटकर 118 हो गई जो 2020 में 265 थी Reserve Bank of India and the Central Bank of which country in July 2022 have signed NMOU to improve mutual cooperation जुलाई 2022 में भारतिवर बैंक और इंडोनेशिया की केंद्रे बैंक ने आफसी सेविंग में सुधार के लिए एक समझोताग्या पर प्रसक्षर किये हैं Which of the following has become the first private bank to fully integrate with the new e-filing portal of the Income Tax Department? So, Kotak Mahindra Bank आयकर भाग के नए e-filing portal के साथ पुरी तरह से एक इकरत होने वाला पहला Niji Bank बन गया है Which bank was named as Which bank was named the world's best SME bank by Euromoney, Euromoney द्वारा DBS bank को विश्का सर्फिस्ट SME bank नामित किया गया है Which bank has signed MOU with Haryana to distribute mobile phones, mobile phone वित्रित करने के लिए Indian bank ने Haryana के साथ समझोदग्या अपनपरस्ताक्षर किये है RBI has increased the external commercial borrowing limit under the automatic route from 750 million US dollar per financial year to what amount RBI ने 140 mark के तहत बहरी वानिजिक उधार की सीमा गो 750 million अमेरिकी डोलर पतिवित्यवर्स से बढ़ा कर 1.5 million US dollar करती है Which bank has partnered with NEED to train and hire data engineers data engineer को परसिक्षित करने और निउक्त करने के लिए HDFC bank ने NEED के साथ सायधारी की है India mortgage guarantee corporation has entered into a strategic partnership with which bank to offer mortgage guarantee backed home loans भारत बंधक guarantee निगम ने RPL bank के साथ बंधक guarantee समर्थित ग्रह रेनी की पेशकर्ष करने के लिए रंडितिक सायधारी की है बजाज आलियांस Life Insurance Inc. strategic partnership with which bank for its life insurance solutions बजाज आलियांस Life Insurance ने अपने जीवन भीमा समाधान के लिए City Union Bank के साथ रंडितिक साजधारी की है The Reserve Bank of India has selected which agency to conduct field work for inflation expectation survey बारत रिजर बैंक ने मुदरा स्वीती परतियासर सर्वेक्षन के लिए field work करने के लिए हंसा research group को chain किया है As per the RBI, when a bank has 10% or more of equity investment in a fintech platform it cannot use the platform to sell its banking products RBI के नुसार जब किसी bank के पास fintech platform में equity निवेश का 10% या उससे अधिक है तो वे अपने banking उतपादों को बेचने के लिए platform का उप्योग नहीं कर सकता है The Reserve Bank of India has signed its renewed statement of commitment to the FX Global Code when was this code initially launched बारती Reserve Bank ने FX Global Code के लिए renewed statement of commitment पर हस्ताक्षर किये है इस code को सबसे पहले 25 माई 2017 को launch किया गया था Which bank has appointed Rama Subramanyam Gandhi as an additional independent director for a period of 5 years So, Yes Bank ने Rama Subramanyam Gandhi को 5 साल की अवदी के लिए अत्रिक्त स्वत्मत्रन देशक के रूप में न्युक्त किया है Which bank has announced the launch of a co-branded credit card with Is My Trip So, Standard Chartered Bank ने Is My Trip के साथ co-branded credit card launch करने की घुशना की है Which public sector bank received the board's approval to raise up to raise up to 11,000 crore rupees through the issuance of bonds Right answer option C So, State Bank of India को bond जारी करने के माध्यम से 11,000 crore rupees तक जुटाने के लिए Board की मंजूरी मिली है Which state top the smart city fund utilization Smart city fund उपयोग में Tamil Nadu Rajya Shirs पर रहा As per the RBI's article Headwinds of COVID-19 and India's Invert Remittances The share of remittances from Gulf Cooperation Council region to India has declined 30% in 2020-21 RBI के नुच्छेद Headwinds of COVID-19 and India's Invert Remittance के नुसार Khadi सहयोग परिसाच छेतर से भारत में प्रोएक्षण की हिस्सेदारी में 2020-21 में 30% की गिरावट आई है Which bank has approved 875 million investors for water, sanitation, ecotourism and transport in Brazil, China and India So, New Development Bank ने Brazil, चीन और भारत में पानी 106, 25 प्रेटन और परिवायन के लिए 875 million American dollar की मंजूरी दी है The Reserve Bank of India has hiked the minimum capital advocacy ratio for urban cooperative banks With deposits above rate above rupees 100 crore to 8% Bardo Rezbank ने 100 crore रुपे से अधिक जमावाले सहरी सहकारी बैंकों के लिए न्यूंतम पुंजी परियाप्टता अनुपात को बढ़ा कर 12% कर दिया है The World Bank in July 2022 approved 500 million US dollar credit to which country to help improve disaster preparedness against inland flooding Wish Bank ने जुलाई 2022 में अंतर देशे बाड़े के खिलाफ आपता तैयारियों में सुधार करने की मदद के लिए बांगलादेश को 500 million US dollar के रिण को मंजूरी दी है Which Bank has signed a Memorandum of Understanding with JCB India Limited JCB India Limited के साथ करनाटक बैंक ने समझे तक आपर पर स्थाक्षर किये है In exercise of the powers conferred under which section of the RBI Act 1934 The Reserve Bank has cancelled the certificate of registration of five non-banking financial companies recently RBI यदिने मन 1934 किस धारा के तहत प्रदत सक्तियों का उप्योग करते हुए Reserve Bank ने हाल ही में 5 care banking वित्य कंपनियों के पंजी करन परमान पत्रकों रद्द कर दिया सही आंत्रोप्शन सी है section 45 IA 6-4 Which bank has emerged as the top performer among public sector lenders in terms of loan and deposit growth in percentage terms during 2021-2022 2021-2022 के दोरान रेण और जमाब रिद्दी के मामले में सारवजिनी छेत्र के रेण दाताओ में Bank of Maharashtra सीर्थ प्रदर्शन करता के रूप में उबरा है What was the collective profit of 12 state-owned banks during 2021-2022 So, 16,549 करोड रूपे ये 12 जो public sector union bank है इनका सामरी किलाब रहा है Which bank has chosen J.C.Flaars Asset Reconstruction as its joint venture partner to offload 49,000 करोड रूपीज of bad loans So, Yes bank ने J.C.Flaars Asset Reconstruction Company को अपने संयुक्त उद्द्यम भागिदार के रूप में 49,000 करोड के bad loans को offload करने के लिए चुना है Which bank has tied up with Accenture for digital transformation, digital परिवरतन के लिए HDFC bank ने Accenture के साथ करार किया है Airtel Payments Bank has partnered with which finance company to offer gold loans on Airtel Thanks App Airtel Payments Bank ने Airtel Thanks App पर gold loan देने के लिए मुथूत Finance के साथ भागिदारी की है The size of the Reserve Bank's balance sheet has increased by what percent during 2021-22 as per RBI's annual report 2021-22 RBI की वार्षिक रिपोट 2021-22 के रूपर 2021-22 के दोरान Reserve Bank की balance sheet में 8,46% की विद्धी हुई है Which small finance bank has announced its partnership with new bank startup MobiSuffer So Suryoday small finance bank ने new bank startup MobiSuffer के साथ अपनी साइधारी की घोजना की है Which bank has partnered with Jest Money to expand Cardless EMI facility So ICIC bank ने Cardless EMI सो विदा का विश्तार करने के लिए Jest Money के साथ साइधारी की है It is one of the oldest private sector banks in the country to receive the nod from the Securities and Exchange Board of India for its proposed initial public offering named the bank यह देश के सबसे पुराने निजी चेतर के bankों मेंशे एक है जिसे अपने प्रस्तावित प्रारभ्मिक सर्वजनिक पेशकर्स के लिए भारती प्रतिपूती और वीनिमय बोर्ट से मंजूरी मिली है इस bank का नाम तमिलनाड मरकेंटाइल bank है The RBI raised the limit for auto debit done through cards and UPI to how much amount RBI ने card और UPI के माध्यम से किये गए auto debit की सीमा 15,000 टुपीज तक बढ़ा दी है The RBI has approved which category of banks to provide doorstep banking services RBI ने urban cooperative banks के bankों को doorstep banking से वाय परदान करने की मंजूरी दी है Which bank has been impaneled as the official banking partner of MRU The electronic trading platform introduced by rubber board Rubber board द्वारा सुरूव के गई electronic trading platform MRU के आधिकारिक banking भागिदार के रूप में federal bank को सुचिबद्ध किया गया है Which bank has announced the launch of nation builders salary account So Kotech Mahindra bank ने nation builders वेतन खाता सुरूव करने की गोश्चना की है The Reserve Bank of India has approved the appointment of R. Subramanya Kumar as Managing Director and CEO of which bank Reserve Bank of India ने R.E.B.L. Bank के परबंध निदेशक और CEO के रूप में R. Subramanya Kumar के न्युक्तिकों मंजूरी दे दी है उत्रप्रदेश Expressway Industrial Development Authority has collaborated with Street Bank of India, Bank of Badoza, Punjab National Bank and which all India financial institutions to boost investment in U.P. उत्रप्रदेश Expressway और जोगी वीकास प्रादिकरणने भारती Street Bank, Bank of Badoza, Punjab National Bank और Small Industries Development Bank of India यानि की SIDB के साथ U.P. में निवेच को बढ़ावा देने के रिए सहयोग किया है which bank has signed an MOU with 100x.vc to support startups so HDFC Bank ने startup का समातन करने के लिए 100x.vc के साथ समझोते गावर पर अस्ताक्षर किये है which bank has acquired a 9.9% stake in Swakarma Finance so DBS Bank India ने Swakarma Finance में 9.9% हिस्तेदारी का धिगरण किया है Reserve Bank of India has cancelled the license of which state-based Milat Cooperative Bank Ltd. भारते स्टेट बारते स्टेट बारते ज़र बैंक ने करनाटका राज जे इस सित्त Milat सहकारी बैंक लिमिटेट का license रद्द कर दिया है करनाटका बैंक has launched online SP account opening facility through video based customer identification process who is the MD and CEO of the bank करनाटक बैंक ने video अजारी तिदरहाग प्राइचान प्रकिरिया के माध्यम से online SP खाता खोलने की सोविधा सुरू की है इस bank के MD and CEO महाबलेश्वरा MS है which portal has been launched by the South India Bank for its corporate exim customers South India Bank ने पने corporate exim ग्रहाकों के लिए SIB TF online portal launch किया है Card91 a global payment issuance infrastructure company announced a strategic partnership with Rupay and which bank Westwick भुकतान जारी करने वाली अफसर नचना company Card91 ने रूपे और Yes Bank के साथ एक रणनीदिक साहधारी की होशना की है which bank has launched a digital platform called Campus Par for students so ICIC Bank ने छातरों के लिए Campus Par नामा के एक digital platform launch किया है which bank has received in principle approval from the Reserve Bank of India for its proposed operations support subsidiary so State Bank of India ने अपने प्रस्तावीत परिचाद साहता साहक के लिए भारते रिजर्ट बैंक से सैद्धान्तिक मंजूरी प्राप्त की है which Fintech Services company has launched UPI 123 Pay Payment and Wearable ATM Cards so Ace Money ने UPI 123 Pay भुकतान और पहनने योग के ATM Card launch किये है the Reserve Bank of India has extended the Card on File Tokenization deadline तिल विच मंद वारते रिजर्ट बैंक ने Card on File Tokenization की समय सीमा सितंबर 2022 तक बढ़ा दी है which Fintech company has received in principle RBI approval for issuance of semi-closed prepared payment instruments semi-closed prepared payment instruments जारी करने के लिए Fintech company Mufin Finance को सैंधान्तिक रूप से RBI की मंजूरी मिली है which organization has approved 250 million US dollar loan to support the government of India's road safety program for seven states so World Bank ने साथ राज्यों के लिए भारत सरकार के सरक्सा कारे करम का समरतन करने के 250 million US dollar के रिण को मंजूरी दी है साथ ही आप Current Affairs Fanta को Telegram पर भी जोइन कर सकते हैं यहाँ पर regular video updates और Current quiz ने हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं साथ ही discussion group में आप किसी भी question का solution पा सकते हैं दोस्ते आपर हमारे Current Affairs की प्लेजिश दी गई है इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ आज का इस सेशन आपको कैसा लगा comment box में जरूर बताईएगा thank you guys